आ सभी भक्तजनों को सब प्रेम नमन। भक्तों, आज आपके समक्ष आपकी जिज्ञासा का समाधान लेकर आया हूँ। एक जिज्ञासा यह आई है कि आजकल आधुनिक युग में कृत्रिम प्रकाश बहुत बढ़ता जा रहा है तो यह हमारे ये अच्छा है या नहीं? प्रकाश का तो हम लोग सदैव गुणगान करते रहे हैं, क्योंकि प्रकाश में हम लोगों को दिखता है, हमारी इंद्रियाँ सक्रिय हो जाती हैं, सचेत हो जाती हैं, हम जागृत हो जाते हैं। उसको एक ज्ञान का भी प्रतीक माना गया है, क्योंकि प्रकाश के होने पर ही हमें बोध हो पाता है वस्तुओं का सटीक। मतलब कि हमारी जो नेत्र इंद्रिय है, उसका बहुत ही ज़्यादा महत्व है। तो इसलिए प्रकाश का बहुत महत्व दिया गया है और हमारा माइंड उसमें बहुत काम करता है, सक्रिय होता है। लेकिन इधर जब आविष्कार हुआ बल्ब का तो फिर ये बढ़ता चला गया। स्वागत भी लोगों ने किया, ठीक है, इससे फ़ायदा भी हुआ, हमारे, हमारी जो है कार्य क्षमता बढ़ गई और हम लोग ज़्यादा लंबे समय तक काम कर पाने लगे। लेकिन कहा जाता है ना कि अति सर्वत्र व्रजेत, अति जो है हर जगह जो है वह नुकसान करती है, इसलिए उसका वर्जन होना चाहिए। तो प्रकाश का बढ़ा करके हम लोग औद्योगिक विकास कर लिए, बहुत तरह का विकास कर लिए। लेकिन आप देखेंगे कि अब बहुत ऐसे ऐसी तरह के प्रकाश के कई तरह के बल्ब आ गए हैं। हेलोजन बल्ब है, हीलियम बल्ब है और लेज़र बीम है। और तो शहरों में लेज़र बीम सब चलाते हैं।
और खूब तेज रोशनी बड़े बड़े होटल और बड़े सब जगह शहरों में खाली रोशनी रोशनी चारों ओर, यहाँ तक कि गाँव में भी अब रोशनी चकाचौंध है। रोशनी को माना गया विकास का एक पैमाना। मतलब बिजली जहाँ है, रोशनी जहाँ है रात्रि में तो वहाँ माना गया कि बहुत विकसित जगह है तो विकास का पैमाना माना गया। परंतु इसमें कोई दो राय नहीं है कि इससे नुकसान तो बाद में दिखने शुरू हो गए, क्योंकि हम लोग का जो नींद का जो साइकिल था वो तो अस्त व्यस्त हो गया और हम ही लोग का नहीं हुआ। अब पेड़ पौधों तक का भी हो गया, कीट पतंगों तक का भी हो गया, पशु पक्षियों तक का भी हो गया, सभी को जो है यह कुछ ना कुछ प्रभावित कर दिया और अलग अर्थ में ही किया, वनस्पतियों तक को कर दिया इसने प्रभावित। कृत्रिम रोशनी में भी अब जो है प्रकाश संश्लेषण कराने की कोशिश की जाने लगी। कृत्रिम रोशनी में जो है पशु पक्षियों उनकी भी नींद डिस्टर्ब हो गया, क्योंकि जब अंधकार होता है तो हम लोग के माइंड में क्या होता है कि एंडोर्फिन बनता है अंधकार में। हम लोग के जो स्लीप हार्मोन्स जितने हैं वो अंधकार में ही सक्रिय होते हैं, तो हम लोग का जो स्लीप रिदम है वह बिगड़ गया। और जिसका जब स्वास्थ्य बिगड़ जाएगा, नींद बिगड़ गई तो स्वास्थ्य बिगड़ना है, क्योंकि इम्यूनिटी पर प्रभाव पड़ेगा। और जब नींद बिगड़ गई तो ज़ाहिर सी बात है कि हमारी मेमोरी भी गड़बड़ा जाएगी। इतना ही नहीं, हम लोग की आँखें भी गड़बड़ाने लगी, आँखें कमज़ोर होने लगी, ज़्यादा समय तक रोशनी, तेज़ रोशनी में रहने लगे तो यह डिस्टर्बेंस तो हो गया, मनुष्य में चिड़चिड़ापन आ जाना। यहाँ तक कि यह भी देखा गया है कि रक्तचाप भी इससे बदल जाता है, पाचन तंत्र में गड़बड़ी आ जाती है, इससे कैंसर होता देखा गया, विशेषकर स्तन कैंसर। डिप्रेशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया, अवसाद के रोग बढ़ गए, हम लोग का हार्ट बीट बढ़ गया, बदल गया, हम लोग के मूड बदल गए, मूड स्विंग बहुत ज़्यादा हो रहा है। तो यह जो है अत्यधिक प्रकाश जो है हमारे लिए बहुत नुकसानदायक सिद्ध होने लगा। हम लोग के डीएनए में भी परिवर्तन शुरू हो गया है इससे कारण।
हम लोग के जो भाव हैं उसमें बदलाव आने शुरू हो गए हैं। हम लोग के हॉर्मोन्स में बदलाव शुरू हो गए हैं। तो ज़ाहिर सी बात है कि हम लोग की कोशिकाओं में बदलाव शुरू हो गए हैं। हम लोग की नस नाड़ियों सभी में बदलाव शुरू हो गए हैं। और वह अच्छी तरफ़ जो बदलाव हो रहे हैं वह हम लोग के विनाश के अर्थ में हो रहे हैं। वह सही नहीं है स्वास्थ्य के लिए। तो हम लोगों ने यह उपद्रव बुला लिया। कीड़ों की आबादी में भाई इतने इतने प्रकाश है, अब देखते हैं बरसात के विशेषकर बरसात बरसात के दिनों में देखने में मिलता है, जब लाइट वाइट खूब जलती है, सब कीड़े मकोड़े आकर के जो है लाइट में आकर के वहीं मर जाते हैं सब कितने कितने। उनकी आबादी में बहुत तेज परिवर्तन आया है। जितने भी रोशनी है, जहाँ भी जंगल इस तरह से कहीं भी खेत हैं और शहर में भी तो जहाँ कृत्रिम रोशनी बहुत है, वहाँ बहुत हज़ारों करोड़ों प्रकार के जो है और करोड़ों प्रतिदिन मर रहे हैं, पूरे विश्व में अगर देखा जाए तो। इतना ज़बरदस्त असर कई प्रजातियाँ विलुप्त हो जाएँगी। और कीड़ों की वजह से जानते ही हैं कि जो कई पॉलिनेशन जो होते हैं परागकण जा कर के कीड़े ही वो करते हैं, इसी कारण कई फल जो होते हैं वो फल नहीं पूरे लग पाएँगे। तो वनस्पतियों की भी कई प्रजातियाँ निर्भर हैं इन कीड़े मकोड़ों पर तो उनका नाश हो जाएगा तो उनका भी धीरे धीरे नाश होने लगेगा। तो यह तो हो रहा है। जितना हो सकता है कि व्यक्ति को जब ज़रूरत नहीं है तो प्रकाश उतना नहीं जलाना चाहिए। अंधकार में रहेंगे तो आपका स्लीप सही रहेगा। जो लोग लाइट जला करके सोते हैं ना, उनकी नींद बहुत देर से पूरी होती है और अच्छी नींद नहीं आती है, उचट उचट जाती है नींद। पूरे अंधकार में अगर सोएँगे तो नींद जल्दी पूरी होगी। पूरे अंधकार में सोएँ, फ्रेश एयर में सोएँ तो नींद जल्दी पूरी होगी। तो प्रकाश तो एक प्रदूषण के रूप में मान लिया गया है। अब आधुनिक विज्ञान जो है इस बात को मान रहा है कि बहुत तेज प्रकाश जो है एक प्रदूषण है। और स्टेडियम में जला जला करके पूरा एकदम लाइट एकदम बहुत तेज लाइट में रात्रि में खेल रहे हैं। अरे दिन में भी तो खेल सकते थे, लेकिन अब रात में खेलेंगे स्टेडियम में खूब तेज लाइट जला के। तो ये फ़ैशन बन गया है। दिन में खेलने का समय को शिफ्ट कर दिया है, रात को खेलने का समय। तो दुनिया भर में लाखों स्टेडियम है, वहाँ इस तरह से हो रहे हैं, तो उसका तो प्रभाव तो आना ही शुरू होगा। और रात्रि में सब कुछ हो रहा है तो रात्रि में भोजन भी हो रहा है, रात्रि में हम लोग की जो है पाचन शक्ति घट जाती है और उस समय हम और खा लेंगे ज़्यादा भारी भारी खाना, और दिक्कत होगी, और तो दारू भी पी लेंगे और क्या क्या नहीं कर लेंगे।
तो यह अंधकार जो है, यह बहुत ही ज़रूरी है सभी प्राणियों के लिए। रेस्ट फ़ेज़ है ना यह। तो हम लोग का सक्रिय फ़ेज़ ठीक है, सक्रिय फ़ेज़ भी ज़रूरी है, लेकिन रेस्ट फ़ेज़ भी ज़रूरी है। तो हम लोग का रेस्ट फ़ेज़ जो है, वह दुष्प्रभावित हो रहा है। तो यह प्रकाश का प्रदूषण अब एक चिंता का विषय निश्चित ही बन रहा है। मोबाइल और जो है, और कंप्यूटर, इन सब की जो तेज लाइट है, और और भी जो तेज लाइट अपने जगमग जगमग करने के लिए होते हैं तो वे सब भी नुकसानदायक है। जो लोग समझ रहे हैं अब डिम लाइट में और लैम्प पोस्ट में पढ़ना या कैंडल लाइट में इस तरह का अब तो प्रचलन कुछ बढ़ रहा है। होटल वगैरह में भी अब जो है कैंडल लाइट, डिम लाइट में जो है आ, लोग खा रहे हैं, पी रहे हैं, मिल रहे हैं। तो वह देखा जा रहा है कि प्रकाश के कारण लोग परेशान हो रहे हैं। बहुत तेज प्रकाश लोग पसंद नहीं कर रहे हैं, बहुत हल्की लाइट होनी चाहिए। और इसलिए पसंद नहीं कर रहे हैं क्योंकि वह इरिटेटिंग लग रहा है, मस्तिष्क को जो है अनावश्यक उत्तेजित कर रहा है, आँखों को उत्तेजित कर रहा है, आँखों को थका रहा है, आँखों की पुतलियों को थका रहा है। तो इसलिए यह घटता हुआ अंधकार जो है, यह भी खतरे की घंटी है। हरिओम।